प्यारे बच्चों, जय हिंद। आठवीं कक्षा में हमारा आज का कार्यपत्रक हिंदी व्याकरण और रचना के विषय में है। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम दिल्ली वासी अभी प्रदूषण की बहुत खतरनाक स्थिति का सामना कर रहे हैं। प्रदूषण इस समय अपने चरम पर है। हम लोग अपने घरों में रह रहे हैं। जहाँ तक संभव हो अपने घर से बाहर कम ही निकले। एक और प्रदूषण, दूसरी ओर कोरोना। हम बहुत ही खतरनाक स्थिति का सामना इस समय कर रहे हैं। आप लोग सुरक्षित रहिए। और हमारा आज का कार्यपत्रक भी इसी विषय में है कि आप जानते हैं कि इस दीपावली पर हम लोग पटाखे भी नहीं चला सके, लेकिन हमने इससे प्रदूषण को कम करने में अपना बहुत अमूल्य योगदान दिया। बिना पटाखे दीपावली को आपने पहली बार मनाया होगा, लेकिन आप बताएँ कि बिना पटाखे दीपावली को आपने कैसे मनाया, क्या-क्या किया और आपको कैसा लगा, उसे लिखिए। आपका दूसरा प्रश्न है कि आपने बताना है आप लोग अपने स्तर पर पर्यावरण को साफ सुथरा रखने या प्रदूषण को कम करने के लिए क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। अपने आस पड़ोस और मित्रों के साथ बातचीत कर कर एक योजना तैयार कीजिए कि हम कैसे अपने पर्यावरण को साफ सुथरा रखने में, इस प्रदूषण को कम करने में अपना योगदान दे सकते हैं। सरकार अपना कार्य कर रही है और हमें अपना कार्य करना है। सरकार कोई एक व्यक्ति नहीं है, हम ही लोगों से मिलकर बनती है, इसलिए हमें अपने अपने स्तर पर अपने पर्यावरण को साफ सुथरा रखने का प्रयत्न करना चाहिए और इसी से प्रदूषण कम होगा, जीवन जीने लायक हवा बनेगी आसपास। तो आप लोग बताएँ अपने स्तर पर आप इस पर्यावरण को साफ सुथरा रखने में या इस प्रदूषण को कम करने में क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। और आप इसे बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं क्योंकि एक उपाय तो अभी अभी आपने अपनाया है। इस दीपावली को आपने पटाखे वगैरह नहीं चलाए, जिससे ध्वनि प्रदूषण भी कम हुआ और वायु प्रदूषण भी कम हुआ। तो अब आपने एक योजना बतानी है, तैयार करके देनी है कि प्रदूषण को कम करने के लिए अपने स्तर पर आप क्या-क्या उपाय करना चाहेंगे। जल्दी से इस वर्कशीट को कंप्लीट करके Meenakshi मैडम को भेज दीजिए। धन्यवाद।